Hello dear aspirants, welcome back to BodhisattvaPCS। अभी का जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वह है महिलाओं के लिए विवाह की न्यूनतम आयु और महिला सशक्तिकरण, that means women empowerment. काफ़ी इंपॉर्टेंट है, करंट अफेयर्स के लिहाज से इंपॉर्टेंट तो है ही। यदि आपका समाजशास्त्र सब्जेक्ट है और उसमें इससे रिलेटेड कोई टॉपिक पूछता है तो आप इस कंटेंट का उसमें यूज कर सकते हो। तो आप इसे शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना। चलिए शुरू करते हैं। चर्चा में क्यों है? देखिए, दिसंबर 2021 में भारत सरकार के द्वारा, मेरे तरफ देखिए पीडीएफ में सारी चीज़ें एक्सप्लेन करी गई हैं, आप उसे पढ़ लेना अपने हिसाब से। भारत सरकार के द्वारा दिसंबर 2021 में यह निर्धारित किया जाता है कि महिलाओं के लिए न्यूनतम, जो विवाह की न्यूनतम वैध आयु है वो निर्धारण करना चाहिए, इसको कानूनी दर्जा देना चाहिए और इसको जो है 18 वर्ष से आगे बढ़ाकर 21 वर्ष कर देना चाहिए। उसके बाद से एक सिविल सोसाइटी नाराज हो गई और इसको लेके सरकार के द्वारा इस टॉपिक को सीधे सीधे स्टैंडिंग, पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी के पास सेंड कर दिया गया कि भैया आप 3 महीना आपके पास समय है और इसका जो है केस स्टडी करो कि यह क्या समय की आवश्यकता है और जेंडर के आधार पे अलग-अलग विवाह आयु का निर्धारण जो है कहाँ तक लीगल है और कहाँ तक ये असंवैधानिक है। ठीक है, इस पे चर्चा करने की बात है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और यदि वुमेन एम्पावरमेंट से पूछे तो इसका फिट दे सकते हो। महिला सशक्तिकरण को लेके बिहार सरकार क्या कर रही है, इसमें पूरा डेटा मैंने दिया है। थोड़ा बहुत जो आपको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, Polity से भी रिलेटेड एरिया है, तो मल्टी डायमेंशनल अप्रोच के साथ इसकी पढ़ाई करने वाले हैं। आप इसे शुरू से लेके लास्ट तक जरूर देखना my dear friend. अब वर्तमान स्थिति की बात करें तो आपको पता होगा कि हमारे यहाँ यूनिफॉर्म सिविल कोड नहीं है। तो देखिए, ये जो समान नागरिक संहिता है इससे रिलेटेड कई सारे टॉपिक हम इस मतलब मेन टॉपिक के अलावा कई सारे को रिलेटेड टॉपिक पढ़ते आ रहे हैं। तो हम वर्तमान स्थिति में क्या देखें, आपको पता है, जैसे मैंने कहा कि यूनिफॉर्म सिविल कोड नहीं है और धर्म के हर एक सेक्शन के, मान लीजिए हिंदू, हिंदुइज्म है, जैनिज्म है, बौद्धिज्म है, या यूँ कहेंगी जो, अ, मुसलमान भाई लोग हैं, सबका जो है अपना अपना कानून है, व्यक्तिगत कानून है और अपने धर्म धार्मिक कानून के अनुसार जो है उसका पालन, अ, पालन करते हैं, उसको सस्टेन करने की कोशिश करते हैं। हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के अनुसार महिलाओं के लिए न्यूनतम आयु का निर्धारण 18 वर्ष किया गया है, जबकि पुरुषों के लिए 21 वर्ष इसका निर्धारण है। ठीक है, वहीं, आ, इस, आ, उसके बाद आपको पता होगा कि इंडिया में हिंदुओं के बाद सबसे अधिक आबादी जो है मुस्लिम आबादी है। तो यहाँ पे जो है नाबालिगों की शादी को इनके धार्मिक कानून में वैध माना जाता है। हालांकि इसके द्वारा, आ, इसके बाद बावजूद कि भी, आ, सरकार के द्वारा विशेष विवाह अधिनियम 1954 और बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006 के द्वारा विवाह की न्यूनतम आयु पुरुषों के लिए 21 वर्ष और महिलाओं के लिए 18 वर्ष निर्धारित किया गया है। फिर भी लोग जो है धर्म, आ, विभिन्न विभिन्न धार्मिक सेक्ट के लोग जो है अपने अपने धार्मिक कानून के अनुसार इसका पालन पोषण करते हैं, अपने अनुसार करते हैं। ठीक है, तो ये वर्तमान स्थिति है, मतलब यूनिफॉर्मिटी नहीं है, एकात्मकता नहीं है, एक रूपता नहीं है विवाह की आयु में। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन है, ये हमने देख लिया इसका करंट स्टेटस क्या है।
अब आप पूछ सकते हो कि भैया देखिए इतने सारे इश्यूज हैं हमारी सोसाइटी में, तो सरकार जो है इस पे क्यों फोकस कर रही है कि महिलाओं की जो न्यूनतम मैरिज की न्यूनतम वैध आयु है वो 18 वर्ष से बढ़ाकर 21 वर्ष कर दिया जाए। तो इसके बहुत सारे कारण हैं, तो इस सारे कॉजेज को हम देखते हैं। पहली बात आपको पता होगा बहुत सारे ऐसे केस स्टडीज हैं और उनका बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनाइजेशन हैं, बड़े-बड़े लोग हैं जिनका अध्ययन ये साबित करता है कि लड़कियों की शादी के परिणाम स्वरूप कम उम्र में लड़कियों की शादी के परिणाम स्वरूप जल्दी गर्भधारण होता है और बच्चों तथा माताओं के स्वास्थ्य पर इसका गंभीर खतरा उत्पन्न होता है। यहाँ शारीरिक रूप से तो वो अक्षम हो भी सक, हो, हो सकते हैं, इसके साथ साथ मानसिकता भी कहीं ना कहीं उनकी बाधित होती है। मानसिक डेवलपमेंट जो है प्रॉपर तरीके से मेंटल डेवलपमेंट नहीं होता है। तो एक ये सबसे बड़ा स्वास्थ्य और जो मानसिक स्वास्थ्य है उस पर बहुत ज़्यादा जो है इसका कुप्रभाव पड़ता है जल्दी माता बनने से, माता और बच्चों दोनों पर, ठीक है। इसके साथ साथ न्यूट्रिशन रिसर्च और public health foundation of India के द्वारा बताया गया है कि किशोर अवस्था में मां बनने से सबसे ज़्यादा एनीमिया होने की शंका होती है माताओं में। वैसे भी हमारे यहाँ यदि देखा जाए कि जो प्रजनन आयु है 15 से उनचास वर्ष तक का, इसमें जो है आधी से अधिक महिलाएं जो है एनीमिया की शिकार हैं। तो एक तो ये मतलब स्टेटस है ही, इसके साथ साथ यदि किशोरावस्था में बच्चियों की शादी कर दी जाती है तो उनको जो है एनीमिया का खतरा और बढ़ जाता है, कई गुना बढ़ जाता है। तो ये भी एक इसके पीछे कारण है कि नहीं भैया वैध आयु डिसाइड करो एटलीस्ट 21 साल, उसके बाद ही लड़कियों की भी शादी होनी चाहिए। उसके बाद आपको पता होगा कि ये कहाँ का तर्क है। एक तरफ जो कहते हैं कि हम लैंगिक समानता एस्टैब्लिश करेंगे और दूसरी तरफ लैंगिक आधार पे ही पुरुषों के लिए 21 वर्ष निर्धारण किया गया है विवाह की न्यूनतम आयु और महिलाओं के लिए 18 वर्ष निर्धारण किया गया है। देखिए इसके साथ साथ कम आयु में ना, कम आयु में शादी होने से चाहे वह दोनों तरफ से, चाहे वह मायके से हो या ससुराल से हो, सामाजिक जो उनको लाभ पहुंचना चाहिए नहीं पहुंच पाते हैं, अपने पर्सनालिटी को एक्सप्लोर नहीं कर पाते हैं, जल्दी से उन पे घर गृहस्थी का जो है दबाव पड़ जाता है, तो कहीं ना कहीं उनका जो पूर्ण संपूर्ण व्यक्तित्व का विकास होना चाहिए वो नहीं हो पाता है। तो ये भी एक इसके पीछे जो है एक कारण है। इसके बाद मैं आपको बताना चाहूँगा कि जून 2020 में महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा जया जेटली समिति का गठन किया गया था। हालांकि उन्होंने कहा कि महिलाओं का न्यूनतम आयु जो है निर्धारण होना चाहिए और लैंगिक आधार पे अलग-अलग दोनों लिंगों का आयु निर्धारण, मतलब विवाह की आयु, न्यूनतम आयु निर्धारण नहीं होना चाहिए। इसके बावजूद जो आयु इन्हांसमेंट करना है, 21 साल करना है, इसमें जो है कानून से ज़्यादा जरूरी है कि सामाजिक स्वीकृति मिले। क्योंकि मान लीजिए हम कानून बना ही दें और माता पिता तैयार ना हो इसके लिए, तो कहीं ना कहीं जो है एक टसल उत्पन्न होगा, एक कंट्राडिक्शन उत्पन्न होगा सोसाइटी में। तो ये सब बचने के लिए जागरूकता फैलाएं, सशक्तिकरण करें, महिलाओं का, महिलाओं को एम्पावर करें, तो ये खुद ब खुद जाके एक इसे सामाजिक स्वीकृति मिल जाएगी। और ऑब्वियस जो लोग भी ये इंटर करेंगे, ग्रेजुएशन करेंगे, मास्टर्स करेंगे, जॉब के सर्च में जाएंगे, तो ऑब्वियस जो है 21 साल से ऊपर के उम्र का हो जाएंगे, उसके बाद वो अपनी शादी कर सकते हैं माता पिता या अपने खुद के मर्जी से, ठीक है। तो ये कि ये आधार है। उसके साथ विधि आयोग ने भी ये कहा था कि भैया एक मतलब विकसित सोसाइटी में, एक सभ्य सोसाइटी में लैंगिक आधार पे जो है कानूनों का अलग-अलग होना ये कुछ ज़्यादा सही नहीं है, और स्पेशली मैरिज में कि महिलाओं के लिए आप 18 वर्ष कर दिए और पुरुषों के लिए आप 21 वर्ष कर दिए, ठीक है। अब देखिए विवाह की उम्र में वृद्धि और महिला वुमेन एम्पावरमेंट से दोनों में किस तरीके का कोरिलेशन है, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप इसे बढ़िया से समझना। पहली बात कि देखिए, आपको ये नहीं लगता कि पितृसत्तात्मक सोच जो है महिलाओं पे लादा जा रहा है, महिलाओं का उम्र बढ़ा के? एक तरफ तो आप कह रहे हो कि हमारे यहाँ एडल्ट होने की जो आयु है वह 18 साल है, तो 18 साल के बाद जो है कोई व्यक्ति जो है अपना पर्सनल डिसीजन अपने व्यक्तित्व के विकास से और अपने लाइफ से रिलेटेड ले सकता है। और उसके बाद आप एक तरफ से कानून लगा रहे हो कि ना भैया तुम लड़की हो और हम ये कानून बना रहे हैं तुम्हारे लिए यही लागू होगा, तो आपको ऐसा नहीं लगता कि कहीं ना कहीं पैट्रियार्कल सोसाइटी की दो थॉट प्रोसेस है वह हम महिलाओं के ऊपर लादने की कोशिश कर रहे हैं? या तो आप एडल्टहुड की आयु जो है आप 21 साल कर दो, और नहीं तो आप एक तरफ कहते हो कि 18 साल के बाद जो है आप अपने मन मर्जी से अपने लाइफ से रिलेटेड डिसीजन ले सकते हैं, हालांकि आपको उससे खतरा ना हो, तो आप फिर ये क्यों कह रहे हैं कि आपको आपकी उम्र जो है आप 21 साल में ही शादी कर सकते हैं? ये कहीं ना कहीं पितृसत्तात्मक सोच का आरोपण है और प्रत्यारोपण है। इस चीज़ को आप ध्यान में माइंड मतलब रखना चाहिए, ठीक है। उसके बाद राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वे जो चार आया था, नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे चार, इसके अनुसार बताया गया है कि बिफोर कोविड नाइन्टीन, मतलब कोविड नाइन्टीन से पहले की जो स्थिति थी ना, आंकड़ा इसके लगाया गया है, मतलब जो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे चार आया था, तो ये 2015-16 में आया था। तो आप कहेंगे कि कोविड नाइन्टीन का केस कहाँ से आ गया? नहीं, उसके बाद जो केस स्टडी करी गई है ना, तो दोनों में तुलनात्मक अध्ययन किया गया है सर्वे चार में और सर्वे पाँच में, तो उसमें बताया गया है कि कोविड नाइन्टीन महामारी से पहले भारत में जो ये डेटा था, लगभग चार या पाँच लड़कियों में से एक लड़की ऐसी थी जिसकी शादी जो है अठारह वर्ष से पहले हो रही थी, ठीक है। और इस सर्वेक्षण के दौरान अर्थात नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे चार का जो सर्वेक्षण चल रहा था, सर्वे चल रहा था, उसके दौरान जो है 15 से 19 वर्ष की आयु की लगभग 8 फीसदी महिलाएं जो थी वह गर्भवती थी। ऐसा डेटा जो है NS national family health survey चार बता रहा है। तो ये अपने आप में एक तरीके से भयावह स्थिति है, इसको सुधारने की आवश्यकता है। ठीक है, ये क्या करता है, किसी भी महिला का सशक्तिकरण करने में ये बाधक है। इसके साथ साथ कम उम्र में विवाहित महिलाओं के विकास की सभी स्थितियों को बाधित कर देती है, जो हमने पहले ही चर्चा करा। इसके साथ साथ महिलाएं जो है कम उम्र में शादी के कारण कई सामाजिक लाभों से वंचित रह जाती हैं। साथ ही खराब पोषण, एनीमिया, घरेलू हिंसा आदि कई समस्याओं से सामना करना पड़ता है। आप कहोगे घरेलू हिंसा तो एडल्ट महिलाओं मान लीजिए अठारह इक्कीस साल के बाद भी हो, लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो किशोरावस्था में बच्चियाँ होती हैं उनका जो डिसीजन मेकिंग प्रोसेस होता है वो इतना मेच्योर नहीं होता है। कहीं ना कहीं समाज को, सोसाइटी को, परिवार को कैसे हैंडल करना है, कैसे जो है ये धागे जो है रिश्तों के धागों को आपस में पिरो के चलना है, कहीं ना कहीं उसमें जो है उतनी मेच्योरिटी नहीं होती है। तो एक तरीके से लोगों को लगता है ससुराल पक्ष या मतलब ऑब्वियस ह्यूमन सोसाइटी है कि ये हमसे बढ़िया बिहेव नहीं कर रही है या ये बेवकूफ़ है, तो उसके ऊपर हिंसा, घरेलू हिंसा होने की संभावना जो है अधिक बढ़ जाती है। मान लीजिए एक केस है कि आपको चारों तरफ से डाकुओं ने घेर घेर लिया, आप आप डिप्टी एसपी हो और एक अभी आप डिप्टी एसपी नहीं हो, उस एक स्थिति ये है और एक स्थिति आप डिप्टी एसपी हो, ट्रेनिंग वगैरह ले लिया हो, मतलब सब कुछ आपको पता है, तो दोनों सिचुएशन में केस हैंडल करने में अंतर होगा दोनों व्यक्तियों में। ठीक है, ए मान लीजिए विदाउट ट्रेनिंग है, नॉर्मल आम आदमी है, और बी जो है वो डिप्टी एसपी है, विद ट्रेनिंग है, उसको सब पता है, स्ट्रेटजी वगैरह सब, तो दोनों के डिसीजन मेकिंग में डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में या थॉट प्रोसेस में जो सिचुएशनल होंगे उसमें काफ़ी अंतर होगा। तो सेम यही जो आ, मतलब थियरी है ये इसमें डेली लाइफ में भी यूज होती है। ठीक है, तो इस चीज़ को ध्यान में रखा गया है और इससे क्या होगा, कहीं ना कहीं वुमेन एम्पावरमेंट को मतलब धागा लगता है, धक्का लगता है और ये जो है महिलाओं का सशक्तिकरण नहीं हो पाता है। बिहार में देखा जाए तो बाल विवाह भी यहाँ भी एक सर्व मतलब काफ़ी ज़्यादा जो है सामाजिक समस्या बना हुआ है। बाल विवाह की बात कर रहे हैं जिसमें किशोरावस्था की भी विवाह कंसिडर कर सकते हैं और ये गरीबी का कारक मानी गई है। राष्ट्रीय परिवार सर्वेक्षण स्वास्थ्य सर्वे चार की बात करें तो बिहार में जो है 39.1 फीसदी लड़कियों का बाल विवाह जो है, लड़कियों का विवाह जो है 18 वर्ष से पहले हो जाता है। ठीक है, तो ये हमने डेटा देखा कि कैसे जो है ये सारी चीज़ें एक महिला के सशक्तिकरण में बाधक हैं। अब देखिए, तो ठीक है, चलिए हम यदि बाधक हैं तो इसको दूर करने के लिए हम कानून बनाते हैं, लेकिन इस कानून को बनाने में आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि वी आर स्टडिंग अबाउट आलोचनात्मक अध्ययन, ठीक है, that means critical analysis. तो क्या सही है क्या गलत है, सारी दोनों पक्षों को साथ में लेके चलना पड़ता है my dear friend. ठीक है, तो कानून को लागू करने में जो ध्यान देने योग्य बातें हैं क्या क्या हैं आपको पता होगा।
एक तो ये मैंने बताया कि 18 वर्ष अर्थात 18 वर्ष की आयु के पश्चात व्यक्ति अपने जीवन का अनुभव स्वयं ले सकता है, निर्णय स्वयं ले सकता है। इस स्थिति में विवाह की आयु बढ़ाना महिलाओं के व्यक्तिगत मामलों में पितृसत्तात्मक जो है, सत्तात्मक जो है दृष्टिकोण का आरोपण है। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा, या तो आप वयस्कता की आयु बढ़ा दो या जो जैसे है वैसे रहने दो। उसके बाद कानून को पूर्व प्रभाव से लागू नहीं किया जा सकता। यदि कानून को पूर्व प्रभाव से लागू कर देते हो तो बहुत सारे जो मैरिज हैं, जो सामाजिक लीगलाइज्ड हैं, समाज की स्वीकृति से हुई हैं, वो कहीं ना कहीं अवैध घोषित हो जाएंगे। तो इस चीज़ को भी ध्यान में रखने की आवश्यकता है। और एक बात देखोगे ना कि कानून लागू करने से ये जो सबसे ज़्यादा प्रभाव होगा, कुप्रभाव पड़ेगा, वो पिछड़ों पे पड़ेगा, जो वंचित हैं, जो वंचना के शिकार हैं, लोअर स्टाटा है सोसाइटी की, जहां बेसिक नीड्स पूरा नहीं हो पाती, वहां पे लोग ये करते हैं कि कम उम्र में लड़कियों की शादी कर दो और अपनी जो आ, मतलब अपनी जो जिम्मेदारी है उससे बच जाओ। तो कहीं ना कहीं इस चीज़ को भी ध्यान में रखना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। तो अब हम सुधार क्या कर सकते हैं? सबसे पहले जो लोअर स्टाटा है, जहाँ पे ये चीज़ें ऑब्वियस बड़ी फैमिली में, वेल एडुकेटेड फैमिली में, वेल अर्न फैमिली में, जो जिनका लिविंग स्टैंडर्ड सही है, उनमें ये चीज़ें कम देखने को मिलती हैं। तो जो लोअर स्टाटा सोसाइटी है हमारी, जहाँ पे बेसिक नीड्स पूरा करने के लिए लोगों को स्ट्रगल करना पड़ता है, वहाँ पे जो है उनको पहले सोशली एम्पावर्ड करने से पहले आपको क्या करना चाहिए, इकोनॉमिकली एम्पावर्ड करना चाहिए। उनको एजुकेशन दो, उनको उनको रोजगार दो, तो वो क्या होंगे, अपने रोजगार में लगेंगे, एजुकेटेड होंगे, प्रग, प्रगतिशील थॉट प्रोसेस आएगी उनके व्यक्तित्व में, तो वो कहीं ना कहीं अपने आप को विकास करने के चक्कर में ऑब्वियस जो है वो आगे बढ़ेंगे। तो ये ज़्यादा ज़रूरी है। बिहार सरकार के द्वारा इसके लिए बहुत बढ़िया कदम उठाया गया है, आपको पता होगा। एग्जाम्पल दे देंगे, केस स्टडी बिहार का input, you are writing for BPSC mains examination, तो यहाँ के बिहार का इनपुट पॉसिबल हो, खूब डेटा याद करके जाओ बिहार से रिलेटेड, ठीक है। अब मैंने आप, मैं आपको रिकमेंड कर देता हूँ कि बिहार समग्र जो बुक है लेटेस्ट, आप उसे पढ़ लेना, शुरू से लेके लास्ट तक थ्रोली पढ़ लेना। स्पेशली आपको हिस्ट्री पढ़ना है, उसके साथ साथ ज्योग्राफी सेक्शन पढ़ना है, ज्योग्राफी पूरा नहीं, और उसके साथ साथ इकोनॉमिक जो लास्ट में करंट अफेयर्स वगैरह का डेवलपमेंट होगा वो सारी चीज़ें पढ़ लेना। हाँ, एक्चुअली मैं उसका नोट्स प्रोवाइड कराऊंगा, बट आप पढ़ते रहोगे तो आपके लिए ज़्यादा फायदेमंद रहेगा, ठीक है। तो बिहार सरकार ने क्या करा है, लड़कियों को एजुकेट करा है, इंटर मैट्रिक पास करने के बाद पैसा, इंटर पास करने के बाद पैसा, ग्रेजुएशन के बाद, इंटर पास करने के बाद पच्चीस हज़ार है और ग्रेजुएशन के बाद पचास हज़ार रुपया प्रोत्साहन राशि दी जाती है। तो कहीं ना कहीं लड़कियां मोटिवेट हो, होती हैं कि चलो मैं मेरा ग्रेजुएशन भी हो जाएगा और सरकार मुझे इकोनॉमिकली सपोर्ट भी कर रही है। इसके साथ इसलिए इसके लिए जो है बिहार बजट में जो है बत्तीस करोड़ चौदह लाख रुपये आवंटित किए गए हैं बिहार सरकार के द्वारा इस साल। लड़कियों को स्कूल जाने के लिए साइकिल की व्यवस्था करी गई है, कौशल विकास आदि अनेक माध्यमों से जो है गर्ल्स का एडोलेसेंट अवस्था में एम्पावर्ड करने को लेकर बिहार सरकार बहुत ज़्यादा कार्य कर रही है। तो हमारा पहला सजेशन ये होगा, पहले एम्पावर्ड करो सोसाइटी को, ठीक है।
उनको इस लायक बनाओ कि उनके व्यक्तित्व में जो है इस प्रगतिशील जो सोच है उसका एड ऑन हो और वो अपने को लेके, अपने व्यक्तित्व विकास को लेके आगे सोचे, न कि शादी के बारे में, ठीक है। उसके बाद स्कूल और कॉलेज के पाठ्यक्रम में आपको लैंगिक समानता और प्रगतिशील सोच पर आधारित पाठ्यक्रम भी शामिल करना होगा, ताकि हमारे जो सोसाइटी के बच्चे हैं जो पढ़ रहे हैं उन्हीं से तो हमारी अगली सोसाइटी का निर्माण होगा। वे जो है इस प्रगतिशील सोच के साथ आएँ और उनको पता चले कि लैंगिक आधार पे किसी भी तरीके का विभेद सही नहीं है और सबको जो है अपने व्यक्तित्व का विकास करने में आ, का जो है मौका देना चाहिए, ठीक है। उसके बाद कम उम्र में शादी से होने वाले नुकसानों के बारे में जो है जागरूकता फैलाना, टेलीविज़न के थ्रू फैलाओ, नुक्कड़ नाटकों के थ्रू फैलाओ, अनेक माध्यम है, प्रचार करो, इसके द्वारा किया जा सकता है। बिहार सरकार का एक बहुत ही बढ़िया एक डिसीजन आया है, ये यहाँ पे केस स्टडी है, आप इसे देख लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हाँ, बाल विवाह और दहेज उन्मूलन में मुखिया और दूसरे प्रतिनिधियों की भागीदारी की भूमिका तय की गई है। जो मंत्री हैं सम्राट चौधरी, इन्होंने बिहार पंचायत राज अधिनियम 2006 की धारा 22 और धारा 47 के अंतर्गत इन सारी चीज़ों की जिम्मेवारी जो है, पहली जिम्मेवारी, जिम्मेदारी जो है ग्राम पंचायत एवं पंचायत समिति को सौंपा है। और उनको उन्होंने ये बताया है कि ऐसा कुछ केस यदि होता है तो यदि मुखिया के संज्ञान में आता है तो मुखिया जो है इसकी त्वरित सूचना प्रखंड विकास पदाधिकारी और अनुमंडल पदाधिकारी को देंगे और बाल विवाह को रुकवाने में भी काम करेंगे। तो कहीं ना कहीं बाल विवाह ये 18 वर्ष से पहले के उम्र में भी अटैच है ये मैटर, तो ये आप एग्जाम्पल दे सकते हो। अब निष्कर्षतः क्या कह सकते हैं, देखिए एक डेटा है राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण का ही, नवीन आंकड़ों के अनुसार आप देखोगे कि भारत में बाल विवाह के मामले जो 2015-16 में 27 फीसदी थे, 2019-20 में ये 23 फीसदी कम हो गए हैं, 4 फीसदी का जो है इसमें गिरावट है और बिना कानून के। तो कहीं ना कहीं ये जो है सोशल स्टेटस से रिलेटेड है, ठीक है, इकोनॉमिक स्टेटस से रिलेटेड है। तो इस प्रकार हम निष्कर्षतः यह बताते हैं, बता सकते हैं कि भारत में कम उम्र में विवाह की जो समस्या है यह कानूनी पक्ष से संबंधित नहीं है, बल्कि शिक्षा, रोजगार, जागरूकता जैसे मुद्दों से संबंधित है। सरकार को इस पे ध्यान देना चाहिए और वुमेन पावर को, या वुमेन एम्पावरमेंट को लेके आगे काम करना चाहिए। I hope कि आपको चीज़ें काफ़ी ज़्यादा क्लियर हो गई होंगी। और सुबह से लाइट थोड़ी सी परेशान कर रही थी तो मैं लेक्चर रिकॉर्ड नहीं कर पाया था, तो इसलिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ इसके लिए। इसका पीडीएफ मैं अवेलेबल करा दूंगा और इस पर किस तरीके का क्वेश्चन अराइज हो सकता है ये भी मैं आपको अवेलेबल करा दूंगा। फिर मिलेंगे इवनिंग वाले सेक्शन में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए।